तो दोस्तों दो हज़ार तेईस का आगाज आखिरकार हो ही चुका है एंड जहां हमारी काफ़ी सारी कारें लॉन्च हो रही है वहां हमारी मारुति सुजुकी ने भी अपनी एक कार लॉन्च करने की प्लानिंग कर ली है। तो उन्होंने आने वाली कार maruti suzuki jimny का तो बहुत ज़्यादा जिक्र सुना होगा मार्केट में, जो कि इंटरनेशनल मार्केट में तहलका मचाने वाली है या फिर मचा चुकी है कह सकते हो। तो स्वागत है तुम लोगों का DESI SPARK में एंड आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं maruti suzuki jimny की। अब यार बात करूं मैं इसके फीचर्स की तो काफी कमाल के फीचर्स के साथ ये कार आने वाली है, जो कि है पांच डोर्स और भाई पांच दरवाजों के साथ ये कार आने वाली है और हार्ड टॉप के साथ आएगी ये कार, जो कि काफी कमाल की दिखने वाली है। और भाई जैसे कि थार आती है उनसे बिल्कुल अलग कन्वर्टेबल थार नहीं होने वाली है, तो भाई ऑब्वियस सी बात है हार्ड टॉप के साथ आएगी। हल्की सी झलक गाड़ी की आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो और ये थोड़ी बहुत स्पॉट हुई थी गाड़ी, तो ये थोड़ा ग्रीन कलर में लग रही होगी, बट चार से पांच कलर वेरिएंट के साथ ये गाड़ी आएगी एंड काफी ज्यादा कमाल की लगेगी। थोड़ा बहुत लुक इसका जी वैगन से मिल जाता है एंड काफी कमाल का लुक आता है। अब ये ये कार K fifteen B one point five litre चार सिलेंडर इंजन के साथ आती है और भाई एक सौ चार बी एच पी पावर और एक सौ अड़तीस एन एम का टॉर्क भी देती है। अब भाई बात करूं इसके स्टीयरिंग की तो स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल मिल जाते हैं, यानी कि स्टीयरिंग में ही तुम्हें सारे कंट्रोल्स देखने को मिल जाएंगे और थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा और nine inches touch screen with Android Auto and Apple CarPlay भी मिल जाएगा। अभी आने वाली Jimny four by four five manual transmission के साथ आएगी, जो कि काफी औसम बात हो जाती है, जिसे तुम दबा के ऑफ रोडिंग कर सकते हो एंड कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। अब जो ये कार आने वाली है हमारी कंपटीशन देगी थार को एंड फोर्स की गुरखा को, जो कि भाई अनबीटेबल होने वाली है। तुम लोगों को तो पता होगा कि गुरखा इंटरनेशनल मार्केट में काफी ज्यादा चल रही है एंड थार भी अपने आप को इंटरनेशनल मार्केट में स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रही है, बट यहाँ पे हमारी jimny भी उन्हें बहुत तगड़ी टक्कर देने वाली है। एंड टक्कर की बात ही कर रहा हूँ तो यहाँ पे प्राइस रेंज में इतनी तगड़ी टक्कर देने वाली है, क्योंकि भाई हमारी जो jimny है वो बेस वेरिएंट सेवन लाख की प्राइस के साथ स्टार्ट हो रही है, जो कि अनबीटेबल है मेरे ख्याल से। अभी तक तो इतने कम प्राइस रेंज बेस वेरिएंट में इतनी खतरनाक गाड़ी कोई नहीं दे रहा। एंड भाई खूब दबा के ऑफ रोडिंग कर सकते हैं बंदे इस कार के साथ एंड भाई काफी ऑसम लेवल की कार होने वाली है। अब भाई इसकी बात करूं लॉन्चिंग की तो दो हज़ार तेईस में जनवरी में ही लॉन्च होने की इसकी संभावना है अकॉर्डिंग टू कार वाले वेबसाइट। एंड अब ये देखते हैं कब तक लॉन्च होगी ऑफिशियली। तो तुम लोगों को क्या लगता है ये कार थार और गुरखा को कॉम्पिटिशन देगी या नहीं? अगर तुम्हें जैसा भी लगता है तुम्हारे ओपिनियन को तुम कमेंट करके कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलता हूँ तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।